Hello everyone, I hope आप लोग सब अच्छे ही होंगे। चलो आज बनाते हैं Mix Dal fry. चलो तो फिर Dal fry बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए वो धीरे धीरे से देख लेते हैं। तो देखने में I think बहुत अच्छा ही लग रहा है, तो चलो शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए कटा हुआ प्याज, लहसुन, अदरक एंड ग्रीन चिली। आप रेड चिली भी यूज़ कर सकते हो। एंड बॉईल किया हुआ मिक्स दाल। तो बाज़ार में जो मिक्स दाल मिलता है मैंने वही यूज़ किया है। आ, इसको ओवरनाइट पहले सोक कर ले, तो आफ्टर that pressure cooker में अच्छे से बॉईल कर ले, थोड़ा सा नमक दे के। थोड़ा नमक इसे बॉईल करने में हेल्प करता है और इस पूरा गल जाए ऐसा हमें बॉईल करना है।
अब हमें क्या करना है, कढ़ाई में तेल गरम करके उसमें बटर डालना है। आप जितना चाहे उतना डाल सकते हो आपके पसंद के अनुसार। फिर खड़ा गरम मसाला, थोड़ा तेज पत्ता डाल के उसे थोड़ा टेम्पर होने दे। आफ्टर that उसमें डाल दीजिए ज़ीरा, खड़ा ज़ीरा, one red chilli, one to two red chilli. आप अपने टेस्ट को वाइज बैलेंस कर सकते हो। एंड थोड़ा सा कसूरी मेथी, कसूरी मेथी डालने से टेस्ट बहुत अच्छा ही आता है, तो आप ये ज़रूर डालें। Then इसको थोड़ा टेम्पर होने दें। आफ्टर that इसमें डालें जो प्याज लहसुन कटा हुआ था वो धीरे धीरे एक एक करके आप इसमें डाल दीजिए।
सो, मसाला थोड़ा फ्राई होने के बाद आप उसमें प्याज डालें एंड प्याज थोड़ा भून जाए उसके बाद इसमें रेस्ट ऑफ द इंग्रेडिएंट डाल दें।
चॉप किया हुआ गार्लिक ऐड करें। तो गार्लिक को थोड़ा सा फ्राई होने दें जैसे कि उसका कच्चापन चला जाए। फिर जिंजर ऐड करें, देन ग्रीन चिलीज ऐड करें।
अब इसे अच्छे से फ्राई कर लें। तो अगर आपको इसमें ऑयल चाहिए तो ऑयल और डाल सकते हो। अब एक एक करके मसाला ऐड करें। ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, टर्मरिक पाउडर, अब red chilli powder, taste wise नमक ऐड करें एंड अच्छी तरह से भून लें। जब भून जाए अच्छे से फिर इसमें ऐड करें थोड़ा सा जो मिक्स दाल बॉईल किया था वो बॉईल किया हुआ वाटर हाफ कप ऐड कर लीजिएगा।
अब इसमें थोड़ा तड़का मसाला ऐड करें। मैंने यहाँ पे कुकमी का तड़का मसाला ऐड किया है तो इसे मुझे पसंद है, इसीलिए मैंने ऐड किया है। आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो अब देखिए, कलर कितना अच्छा लग रहा है और अच्छे से भून भी रहा है। तो जब साइड से ऑयल सेपरेट होने लगे, तब आप वो बॉईल किया हुआ जो मिक्स दाल है, उसे ऐड करें और अच्छे से उसको थोड़ा सा फ्राई करें, जिससे कि वो वाटरी जो वाटर कंटेंट है वो थोड़ा कम हो जाए। फिर इसमें थोड़ा चीनी ऐड करें to balance all the taste. चीनी ऐड करने के बाद अब इसमें जो वाटर आपने बॉईल किया था, जो जिस वाटर में बॉईल किया था दाल को, वो पूरा वाटर इसमें मिला दे एंड अच्छे से स्पैचुला से अच्छे से मिला ले एंड बॉयल तक आने दे। जब वो बॉयल होने लगे फिर ढक्कन लगा दे एंड कवर करके इसे कुक करें।
So low to medium heat आप दाल को कुक करें, जो ढक्कन लगा के कुक करें and after 15 to 20 minutes on low to medium heat cook करने के बाद ढक्कन उठा दे। देखिए दाल का कंसिस्टेंसी कितना घना हो गया है। अब इसे एक बोल में निकाल लीजिए। सो, हमारा Mix Dal fry एकदम रेडी है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलें। Thank.